बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अडेप्टिव टेस्टिंग और उससे रिलेटेड जो इश्यूज़ होते हैं उसको पढ़ेंगे और फिर हम लोग थोड़ा कंप्यूटर बेस्ड एडमिनिस्ट्रेशन को भी समझेंगे। अच्छा, आपने ये देखा होगा ना कि जो टेस्ट टेकर्स होते हैं ना, उनके डिफरेंट एटीट्यूड्स होते हैं, उनके लेवल्स ऑफ मोटिवेशन भी डिफरेंट होते हैं। कोई होता है कि शौक से टेस्ट करना चाह रहा होता है, कोई लोग होते हैं कि जो कि शौक से टेस्ट नहीं करना चाह रहे होते। हर किसी हर इंसान की एबिलिटीज़ और उसके एटीट्यूड्स भी डिफरेंट होते हैं और इसलिए उसकी टेस्ट को सॉल्व करने की अप्रोच भी डिफरेंट ही होती है। सब्जेक्ट्स रिस्पॉन्स कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि सब्जेक्ट के आंसर देने के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। कुछ लोग होते हैं सिर्फ इजी चीज़ों को ही रिस्पॉन्ड करना चाह रहे होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि वो उनके अंदर ज़्यादा एबिलिटी होती है तो वो ज़्यादा डिफ़िकल्ट चीज़ें भी वो जो है ना वो परफॉर्म करना चाह रहे होते हैं। तो ये जो रिस्पॉन्स कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं ना, ये भी हर किसी इंसान के डिफरेंट होते हैं और ये भी टेस्ट के ऊपर उसकी परफॉर्मेंस और स्कोर को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। साइकोलॉजिस्ट इन्वॉल्व होते हैं टेस्ट डेवलपमेंट के अंदर और वो आ, उन्होंने काफ़ी काम किया है कि हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन के ऐसे प्रोसीजर्स बनाएं कि हम लोग इन डिफरेंसेस को मद्देनज़र रखें उसमें। अडेप्टिव टेस्टिंग का क्या मतलब होता है? साइकोलॉजिस्ट साइकोलॉजिस्ट ने बहुत ज़्यादा इसमें ना काम किया है टेलर की पॉसिबिलिटी के साथ, यानी कि ताकि जो भी इंसान है ना वो अपनी रिस्पॉन्स करेक्टरिस्टिक्स के मुताबिक जो उसको आसान लगता है उस कैटेगरी को चूज़ करके वो रिस्पॉन्स दे सके। आपने देखा होगा आप लोग गेम्स भी अगर खेलते हैं ना तो उसमें भी लेवल्स होते हैं, easy level, intermediate level, difficult level, expert mode भी होता है, ठीक है। आ, ये वाले एक्सेप्शनल भी होता है जो कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, इसको हम लोग बोलते हैं। यानी कि इसमें आप लोग चूज़ करेंगे ना कि आपके अंदर कैसी कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाती हैं, इसको हम लोग रिस्पॉन्स कैरेक्टरिस्टिक्स बोलते हैं। इसमें मेन वजह यही थी कि हर इंसान जो होता है ना उसकी अपनी स्पेसिफिक रिस्पॉन्स कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, तो इस वजह से कोई इंसान डिसएडवांटेज ना रह जाए। अब होता क्या है ज़्यादातर कि इंसान कोई भी टेस्ट सॉल्व करते करने के लिए बैठता है ना तो वो आइटम्स को अटैम्प्ट करता चला जा रहा होता है। जैसे जैसे इन, वो डिफ़िकल्टी लेवल इंक्रीज होता चला जा रहा होता है ना, बस वो एक को अटैम्प्ट करेगा, अगला, बस अटैम्प्ट एक ही, बस चाहे कोई भी लेवल है ना उसको अटैम्प्ट करता चला जाएगा, चाहे कोई इजी आइटम है उसने उसको सही करेक्टली उसको सॉल्व किया है या नहीं किया, बस वो एक ही रिदम में जो है ना वो उसको अटैम्प्ट करता चला जाएगा। अब बहुत सारे लोग होते हैं इस वजह से उनके स्कोर्स बहुत ज़्यादा गलत आते हैं, कम आते हैं, क्योंकि या तो वो सारे के सारे आइटम्स को ईजी समझ लेते हैं या तो सारे के सारे आइटम्स को वो डिफ़िकल्ट समझ लेते हैं, क्योंकि उसमें कोई कैटेगराइजेशन नहीं ना होती कि ये ये वाले ईजी आइटम्स हैं, ये वाले जो है ना वो डिफ़िकल्ट आइटम्स हैं।
अडेप्टिव टेस्टिंग का मतलब होता है ये ऐसे टेस्ट प्रोसीजर्स होते हैं जहाँ पे जो टेस्ट आइटम जो होता है उसकी कवरेज को एडजस्ट किया जाता है, इंसान की करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, हर इंसान की जो है ना वो रिस्पॉन्स करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। ये कैसे किया जाता है, इसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोसीजर्स अवेलेबल हैं। एक जो प्रोसीजर जो अनास्तासी एंड उर्बिनो ने बताया, that is a two stage adaptive testing. इसमें तीन मेजरमेंट लेवल्स रखे जाते हैं। इसमें एग्जांपल यह कि फॉर एग्जांपल एक टेस्ट है, उसके सेवेंटी आइटम्स हैं, तो दस दस आइटम्स ऐसे जिसमें इजी भी मौजूद होंगे, इंटरमीडिएट भी और जो है ना डिफ़िकल्ट भी मौजूद होंगे। इसको हम लोग एक रूटीन टेस्ट में डाल देंगे, यानी कि टेन आइटम्स हम लोग अलग से रख देंगे, बाकी की जो सिक्सटी आइटम्स हैं ना हम लोग उसको तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर देंगे। हर कैटेगरी के अंदर हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी आइटम्स डालेंगे और ये जो तीनों जो हम लोगों ने कैटेगरीज रखी होंगी ना, ये हम लोग डिफ़िकल्टी लेवल के हिसाब से करेंगे। एक कैटेगरी इजी वाली होगी, दूसरी कैटेगरी इंटरमीडिएट वाली होगी, तीसरी कैटेगरी डिफ़िकल्टी वाली हो, डिफ़िकल्ट लेवल वाली होगी। अब जितने भी सब्जेक्ट्स होंगे ना, पहले उन्होंने क्या करना है कि वो जो पहले के जो दस आइटम्स हैं वो पहले सॉल्व करेंगे, ठीक है, लेकिन बाकी की जो सिक्सटी आइटम्स हैं ना वो सारे के सारे सॉल्व नहीं करेंगे। दस आइटम सारे सॉल्व करेंगे ना, उसके बाद अपनी मर्जी से कोई ना कोई एक कैटेगरी चूज़ करेंगे, ठीक है। अब तीनों में से कोई भी एक कैटेगरी वो चूज़ कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि रूटिंग टेस्ट पे, यानी कि जो दस आइटम्स है उस, उसके ऊपर उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही। एक इंसान है, उसके रूटिंग टेस्ट बहुत अच्छी उसकी परफॉर्मेंस रही है, तो ज़्यादा चांसेस है कि वो डिफिकल्ट लेवल चूज़ करेगा। एक इंसान है, उसने मुश्किल से रूटिंग टेस्ट उसने कंप्लीट किया, तो ज़्यादा उसमें चांसेस हैं कि वो ईजी वाली कैटेगरी को वो चूज़ करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए इस तरीके से तो हर किसी ने टेन थर्टी आइटम्स ही सॉल्व करें, यानी कि टेन रूटिंग वाले और बाकी हर कैटेगरी के अंदर क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी आइटम्स मौजूद है तो कोई एक कैटेगरी सॉल्व करनी है, तो इस हिसाब से हर इंसान ने थर्टी आइटम्स को ही सॉल्व करना है। लेकिन जो अगले जो ट्वेंटी आइटम्स होंगे ना वो हर इंसान डिफरेंट जो है ना वो अटेम्प्ट करेगा, हर कोई एक तरीके से अटेम्प्ट नहीं करेगा, हर कोई अपनी प्रेफरेंस के मुताबिक ही कोई एक कैटेगरी को चूज़ करेगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि अगर कोई इंसान, अच्छा, if one can expect that if one could do the difficult items in the, यानी कि अगर एक इंसान है वो एक्सपेक्ट कर लेता है कि मैं डिफ़िकल्ट आइटम्स को भी आ, मैं जो है ना वो सॉल्व कर लूँगा, ठीक है, क्योंकि रूटिंग टेस्ट में डिफ़िकल्ट आइटम्स जो थे उसने उसको भी अच्छे तरीके से सॉल्व किया, तो ज़्यादा चांसेस है वो क्या करेगा, वो डिफ़िकल्ट मेजरमेंट टेस्ट वाली कैटेगरी को चूज़ करेगा। इसी तरीके से अगर कोई इंसान है आ, उसने आ, वो डिफरेंट, मतलब वो ये कहेगा कि मैं सिर्फ इजी वाली कैटेगरी को ही ठीक तरीके से चूज़ कर सकता हूँ, तो वो फिर क्या करेगा, इजी मेजरमेंट टेस्ट को वो चूज़ करेगा। आ, एक तो ये वाला तरीका होता है, लेकिन इस टू स्टेज मॉडल को थोड़ा ना चेंज किया गया है। बाद में एक और दूसरा मॉडल बनाया गया, that is a pyramidal testing model.
इसमें क्या होता है, एक पायरामिड की फॉर्म में ना प्रोग्रेस होती है इसमें, यानी कि सबसे पहले बेसिक लेवल होता है, बहुत ही आसान जो होता है, उसके बाद जो है ना वो इंटरमीडिएट मतलब थोड़ा इजी आ जाता है, उसके बाद मतलब इंटरमीडिएट आ जाता है, फिर उसके बाद थोड़ा डिफ़िकल्ट, फिर उसके बाद एक्सेप्शनल, मतलब पांच जो है ना वो कैटेगरीज की फॉर्म में होता है, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या होता है कि सबसे दरमियान में जो कैटेगरी रखी जाती है ना वो इंटरमीडिएट डिफ़िकल्टी रखी जाती है। अब होता क्या है कि हर कोई इसी इंटरमीडिएट डिफ़िकल्टी लेवल से ही स्टार्ट करता है। अब इंटरमीडिएट वाली कैटेगरी में अगर कोई इंसान ठीक तरीके से सारे आइटम्स को करेक्टली आंसर दे देता है तो फिर वो क्या करेगा, वो तब ही हायर लेवल की तरफ मूव ऑन करेगा। लेकिन अगर कोई बंदा इंटरमीडिएट वाले के अंदर ही पहला आइटम ही वो गलत सॉल्व कर देता है तो फिर वो दोबारा उससे जो कम डिफ़िकल्टी लेवल का जो आइटम होगा उसके ऊपर उसको हम लोग मूव करवा देंगे। ये वाला जो प्रोसीजर होता है इसको बार बार इस हद तक रिपीट करवाया जाता है कि जो टेस्ट टेकर है वो तमाम के तमाम आइटम्स के आंसर ठीक तरीके से देना मैनेज कर ले, उसको सीख जाए। ये भी देखा गया है कि इन दोनों तरह के जो मॉडल्स होते हैं इनमें लोगों को, टेस्ट टेकर्स को उनके रिस्पॉन्स पैटर्न के मुताबिक ही ट्रीट किया जाता है। और ये वाले जो प्रोसीजर्स होते हैं ये डिफरेंट तरीके से यूज़ किए जाते हैं। एक तो ये होता है कि ये वाला प्रोसीजर अडेप्टिव टेस्टिंग का आप लोग अपने खुद मैनुअली भी कर सकते हैं, हाथ से भी, सिंपल पेपर और पेंसिल की मदद से, लेकिन ये थोड़ा थका देने वाला टास्क होता है, थोड़ा मुश्किल होता है। तो कंप्यूटर कंप्यूटराइज्ड भी अडेप्टिव टेस्टिंग मौजूद है, ये ज़्यादा कन्वीनियंट होती है, आसान भी होती है, साइकोलॉजिस्ट को ज़्यादा फैसिलिटेट भी करती है। इसमें ये है कि आपके पास एक सूटेबल सॉफ्टवेयर होना चाहिए और आपके पास स्किल होनी चाहिए उस सॉफ्टवेयर को ऑपरेट करने की। कंप्यूटर बेस्ड एडमिनिस्ट्रेशन, हमें पता है कि ज़िंदगी में हर शोबे में हम लोग कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हैं, तो साइकोमेट्रिक्स में भी कंप्यूटर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, साइकोलॉजी के फील्ड के अंदर भी। कंप्यूटर से साइकोलॉजिस्ट को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। इसके लिए इन लोगों के लिए ना बहुत सारी चीज़ें पॉसिबल भी हो गई हैं और ज़्यादा आसान भी हो गई हैं। अब कंप्यूटराइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन होती है, स्कोरिंग भी कंप्यूटर पे होती है, आइटम का एनालिसिस करना वो भी कंप्यूटराइज हो जाता है। डेटा अगर आप लोगों ने एनालाइज करना हो जो कि आप लोगों ने बहुत बड़े स्टैंडर्डाइजेशन सैंपल से लिया है, तो आप कंप्यूटर की मदद से आप लोग पाँच मिनट में उसको एनालाइज कर सकते हैं। और अडेप्टिव अडेप्टिव टेस्टिंग भी जो कि हम लोग ऊपर पढ़ चुके हैं वो भी कंप्यूटर की मदद से की जाती है। अब मुख्तलिफ़ किस्म की सिचुएशंस होते हैं जहाँ पे ग्रुप टेस्ट ग्रुप टेस्टिंग हमें करनी पड़ती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पे पार्टिसिपेंट्स मौजूद होते हैं। तो अगर आप लोग हाथ से टेस्ट बनाएं, उसको लिखें और फिर आप लोग उसको जो है ना वो एडमिनिस्टर करवाएं तो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। ऐसी सिचुएशंस में कंप्यूटर्स बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करते हैं। कंप्यूटर्स को ही आप लोग एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, स्कोरिंग के लिए भी इस्तेमाल करते हैं।
जैसे मल्टी लेवल बैटरीज, मुख्तलिफ़ किस्म के एजुकेशनल टेस्टिंग, एप्टीट्यूड टेस्टिंग और अचीवमेंट टेस्टिंग, इनमें कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। ज़्यादातर जो मेजर जो अचीवमेंट और एबिलिटी टेस्ट होते हैं उनको ज़्यादातर कंप्यूटर की मदद से ही उनकी स्कोरिंग वगैरह और एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह की जाती है, जैसे कि G R E, S A T, M A T, G A T, I E L T S, ये वाले जो टेस्ट हैं ना जो मेजर मेजर, उनको कंप्यूटर पे ही इसको एडमिनिस्टर करवाया जाता है। कंप्यूटर से ये भी पॉसिबल हो गया कि आप लोग नए डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स और टेस्टिंग वगैरह और असेसमेंट के नए नए आप लोग जो है ना वो इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे तो हम लोगों ने साइकोलॉजिकल टेस्ट को बहुत ज़्यादा पढ़ा, हर किस्म के हम लोगों ने टेस्ट पढ़े। सवाल ये पैदा होता है कि साइकोलॉजिकल टेस्ट के अलावा और भी कोई तरीका है कि आप लोग इंसान को असेस कर सकें? तो मुख्तलिफ़ किस्म के तरीके होते हैं। एक जो असेसमेंट टूल होता है that is a interviews, ठीक है। साइकोलॉजिकल टेस्टिंग आप लोग सिर्फ ये नहीं कह सकते कि सिर्फ एक ही इंस्ट्रूमेंट है कि हम किसी साइकोलॉजिस्ट ने अगर असेसमेंट वगैरह करनी है किसी की एबिलिटी की, पर्सनैलिटी की, I Q की, एप्टीट्यूड की, तो सिर्फ टेस्ट के थ्रू ही आप लोग कर सकते हैं, ऐसा नहीं होता। इंटरव्यूज़ को भी आप लोग एज एन इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर सकते हैं। इंटरव्यू से आप लोगों को एक तो ये फ़ायदा होता है कि आप लोग direct face to face interaction कर सकते हैं जिस बंदे को आप लोगों ने एग्जामिन करना है। और जो इंटरव्यूज़ होते हैं ये आप लोग साइकोलॉजिकल टेस्ट की जगह भी इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप टेस्ट और इंटरव्यू में बहुत सारी सिमिलरिटीज़ होते हैं, बहुत सारे इसके कॉमन फीचर्स होते हैं। एक तो ये है कि दोनों ही डेटा इकट्ठा करने का एक मेथड है, दोनों को ही आप लोग यूज़ कर सकते हैं प्रेडिक्शंस बनाने के लिए। दोनों को आप लोग इवेल्युएट किया गया है आ, आ, और इवेल्युएट कर भी सकते हैं रिलायबिलिटी के लिए और वैलिडिटी के लिए। चाहे टेस्ट है चाहे इंटरव्यू है, दोनों को ही आप लोग ग्रुप की फॉर्म है और इंडिविजुअल की फॉर्म में भी आप लोग इनको यूज़ करवा सकते हैं। और दोनों ही तरह के स्ट्रक्चर्ड भी हो सकते हैं और अनस्ट्रक्चर्ड भी हो सकते हैं। अब मुख्तलिफ़ किस्म की इंटरव्यूज़ की टाइप्स होती हैं। अब कौन कौन सी टाइप्स होती हैं? पांच तरह की टाइप्स होती हैं। This is very important. सबसे पहले एक होता है इवैल्यूएशन इंटरव्यू। ये वो इंटरव्यू होता है जिसकी मदद से साइकोलॉजिस्ट ये असेस करते हैं और ये बात समझते हैं कि कोई स्टूडेंट, क्लाइंट या कोई इंसान उनकी तरफ आया क्यों, मक्स मसला क्या है, उस चीज़ को इवेल्युएट करना है, इसको हम लोग बोलते हैं इवैल्यूएशन इंटरव्यू। एक होते हैं स्ट्रक्चर्ड स्ट्रक्चर्ड क्लिनिकल इंटरव्यू। ये क्लिनिक्स में ज़्यादातर इस्तेमाल किए जाते हैं। स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू में ये होता है कि पहले से ना आप लोग क्वेश्चंस का एक पैटर्न सेट कर लेते हैं, फिक्स होते हैं, वही क्वेश्चंस आप लोगों ने हर किसी से पूछने होते हैं। अब ये वो जो आप लोग पैटर्न इस्तेमाल करते हैं, ये कोई क्लिनिक, कोई हॉस्पिटल, कोई इंस्टीट्यूशन खुद भी डिसाइड कर सकता है या कोई दूसरी एजेंसी भी इसको रिकमेंड कर सकती है। जैसे डी एस एम को आपने कैसे यूज़ करना है तो उसके बारे में स्टेप्स होते हैं, सीक्वेंस की फॉर्म में इसको आप लोगों ने यूज़ करना होता है।
उसके बाद एक और जो इंटरव्यू की टाइप हो, that is a case history interview। ये होता है कि अगर किसी इंसान को कोई मसला है ना, उसके आप लोग बचपन के, उसके एडोलेसेंस के, मतलब हर चीज़ आप लोग उसमें जो है ना उससे पूछेंगे, वो आप लोग सारी चीज़ें असेस करेंगे। अब ये वाले जो इंटरव्यू होते हैं ये ज़्यादा डिटेल्ड होते हैं as compare to the other type of the interview, और इसमें ज़्यादा आप लोगों को गहराई में इंफॉर्मेशन वगैरह मिलती है। अच्छा, इसमें ये ज़्यादातर इसको ना हम लोग एज अ डेवलपमेंटल अप्रोच भी लेते हैं और इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी भी होती है कि किस एरिया के अंदर, फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों को लग रहा है कि इंसान के बचपन में कोई ख़राबी थी, तो अगर आप लोगों ने बचपन के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है तो आप लोग उसके उसके बारे में ज़्यादा क्वेश्चंस वगैरह पूछ सकते हैं। तो इस तरह के जो इंटरव्यूज़ होते हैं ये ज़्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं। एक और होता है मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन। ये वाले इंटरव्यू ज़्यादा फिक्स्ड, ज़्यादा फोकस्ड होते हैं और ये साइकेट्रिक सेटिंग्स में इस्तेमाल होते हैं। ये हम लोग तब इस्तेमाल करते हैं जब किसी साइकोलॉजिस्ट को लगता है कि कोई साइकेट्रिक, न्यूरोलॉजिकल या कोई इमोशनल प्रॉब्लम मौजूद है, तो उसकी फिर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए ये वाले इंटरव्यूज इस्तेमाल किए जाते हैं। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू होते हैं। ये वाले जो इंटरव्यूज होते हैं ये एम्प्लॉयर्स इस्तेमाल करते हैं सही बंदों को जॉब्स के लिए सिलेक्ट करने के लिए। ये वाले जो इंटरव्यू होते हैं ये स्ट्रक्चर्ड भी हो सकते हैं और अनस्ट्रक्चर्ड भी हो सकते हैं। ये तो डिपेंड करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की अपनी नेचर के ऊपर, एम्प्लॉयर की नेचर पे भी डिपेंड करते हैं और किस पोजीशन के लिए आप लोग इंटरव्यू ले रहे हैं ये इस चीज़ के ऊपर भी डिपेंड करते हैं। इंटरव्यू के लिए स्किल्स चाहिए होती हैं गुड साइकोलॉजिस्ट को। इसमें एक तो प्रैक्टिस होनी चाहिए, ट्रेनिंग होनी चाहिए, लैंग्वेज और वोकेबलरी पे आपकी कमांड होनी चाहिए, पर्सनल इश्यूज वगैरह अगर कोई हो जाता है उसको ओवरकम करने के भी आपके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए, एम्पैथी होनी चाहिए, यानी कि दू, दूसरों को अच्छे तरीके से समझना, उनकी फीलिंग्स को समझना, ये वाली सलाहियत होनी चाहिए। फ्लेक्सिबिलिटी भी होनी चाहिए, यानी कि अगले बंदे के जो भी ओपिनियंस हैं उनको एक्सेप्ट करें। उसके बाद अपने इमोशनल रिएक्शंस के ऊपर कंट्रोल होना चाहिए। कल्चरल सेंसिटिविटी, यानी कि डिफरेंट कल्चर से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग होते हैं उनके कल्चरल बैकग्राउंड के हिसाब से आप लोग समझें, उनके कल्चर को समझें, तो ये चीज़ भी होनी चाहिए। और नोट टेकिंग स्किल्स भी होनी चाहिए। जब भी आप लोग कोई इंटरव्यू वगैरह ले रहे हैं तो साथ साथ उनको नोट डाउन करना और टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना, ये भी आपको आना चाहिए। ये था हमारा आज का लेक्चर। इसमें आप लोगों ने सिर्फ इसको एक से दो दफ़ा रीड आउट कर लेना है। ये आसान था as compare to the other. Adaptive testing वाला ये जो टॉपिक है ना, ये एक तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लॉन्ग के हवाले से, और इसके अलावा ये जो टाइप्स ऑफ इंटरव्यूज हैं this is also very important. और वैसे भी आप लोगों का आ सकता है कि साइकोलॉजिकल टेस्ट आप लोग मतलब आपको वो सिनेरियो दे देंगे कि आपने टेस्ट करना है एक बंदे को और आप लोग ने साइकोलॉजिकल टेस्ट का इस्तेमाल नहीं करना, तो आप लोग कैसे करेंगे, तो आप लोग इंटरव्यूज़ के थ्रू कर सकते हैं। अगर आप लोगों को याद हो, हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा था, आप लोग बिहेवियरल असेसमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है, तो उसके थ्रू भी आप लोग वो कर सकते हैं। तो मुख्तलिफ किस्म की ये टेक्निक्स होती हैं, आप लोग इसके थ्रू अपना आंसर दे सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आगे वीडियो को शेयर लाजमी कीजिएगा।
और इंशाल्लाह ये जल्दी से इसकी सीरीज़ कंप्लीट हो जाएंगी, तो साथ साथ जैसे जैसे लेक्चर्स आते चले जा रहे हैं तो इसको आप लोग साथ साथ लेते जाएं। और बाकी ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और जितने भी आप लोगों के ग्रुप्स वगैरह हैं उनमें भी आप लोग इसको शेयर किया करो। डिस्कॉर्ड में जिन बच्चों ने नहीं ज्वाइन किया वो डिस्कॉर्ड पे भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी thank you so.